आगे बढ़ते हैं बात माकन सर की क्लास की प्रदेश कॉंग्रेस प्रभारी अजे माकन का आज भी फीड़बैक संगवाद पीसेसी में प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक ये होटल मेरियेट से रवाना हो गए हैं अजे माकन अब इसके बाद पीसीसी मुख्याले वो पहुचेंगे वहाँ पर पदाधिकारियों के साथ में उनकी बैठक होनी है पदाधिकारियों से फीड़बैक लेंगे अजे माकन ये तस्वीर हैं आपको दिखा रहे हैं होटल मे अगे बढ़ते वे पिसी से मुख्याले के लिए और भारत में साथ उच्छुके हैं यहीं से मौजुद हैं भारत रवाना हो चुके हैं पिसी सी मुख्याले के लिए अजे माकन अब बता दू कि जो प्रदेश पिर्वारी है अजे माकन फिलाल होटल मेरियर से रवाना हो चुके हैं उनके साथ जो पीची सी चीफ हैं गोबिन सिंग दोटा सरा वो भी पीची सी के लिए लावाना हो गया है पीची सी में जहाँ पीची सी पदादिकारी को शाथ जो बता दू करेंगे और उसके बाद आज आज आपड़ी रवाना हो चुक्त पर अच्छी पदादिकारी को साथ जो पर आप रहे हमारे साथ इसके पर ब्यूरचीफ योगे शर्मा भी बासा जुड़े हूए हैं वह पिसे मुख्याले में ही मौजूद है योगेश्री आज दर के बाद अजे माकन वाह पर पहुचेंगे किस तरीके से संगवाद होगा वहां पर अथिकारियों के साथ में क्या कुछ खास रहने वाला है आज पिससे मुख्याले में कि देखिए जो खास सबसे महत्यपूर्ण था वो तो दो दिल में हो चुका है विधायकों की बैठक हो चुकी है और जो जनप्रतिनीदी है वो अपनी बात कह चुके हैं प्रदेश कॉंग्रेस कारेकारनी की आज बैठक लेंगे तकरीबन 49 प्रदेश कॉंग्रेस कारेकारन के जो मेंबर हैं पतादिकारी हैं उनकी आज एक जोईंट बैठक लेंगे चार अग्रिम संगठनों के अध्यक्ष हैं महिला कॉंग्रेस के अध्यक्ष रहाना रिया जैपूर से बाहर है वह नहीं आएंगी बाकि तमाम तीनों अग्रिम संगठनों के अध्यक्ष है तो अब वह बैठक भी होने जा रही है कुछ दिर बाद अजमाकन यहां पहुंचेंगे और उसके बाद बैठकों का सलसला शुरू होगा कई प्रमुक पदादीकारी पहुंच चुके हैं मेंदर माली है डॉक्टर जितेंदर सिंग राजिंदर चौधरी नसीम अक्तर इं में जो अगला विजन रहेगा रधें करद ने अधेक्ष मने है इस वार ब्लॉक्स के संक्या बड़ी है प्रदेश का उगरत इसको भी देखा जाएगा तो पूरे कहा जा सकता है कि सत्ता के स्ट्रेंथन के साथ ही संगठन को कैसे मजबूत किया जाए इस पर अब प्रदेश कॉंग्रेस के प्रभारी अज्यमाकन का फोकस है आला कमान का फोकस है और देख सकते हैं पीची सी में जो गहमा गेमिया आपको नजर आ रही है और हमार साथ यहां पर क्या सकते हैं जन प्रतिनीदों से माकन मिल चुक है आज आप लोगों से मिलेगे प्रदेश पर दाजीकारी तो क्या मक्सद है किस तरह से पार्टी की मजबूती के लिए क्या कुछ प्रियास उनकी दिशा में यह बैठक हो रही है माकन साब जब से राज्थान कोंग्रेस के जो उमीदें हैं और किस परकार से सरकार के बीच में वो एक बहतर सेतु का काम करके जनता के बीच में किस परकार से हमारे कियवे वादों को ले के जाएं जिसके कार्यकरता आपने आपको गुर्वानित कर्श के इसले हमें फक्र है कि हमारे जो नेता हैं माकन साब सदेव सम समाद होगा पार्चीश होगी तो क्या कुछ बात संगठन के और से रखी जा सकती है देखें निशी तुरुप से संग्ठन में बहतर क्या हो सकता है किसी से भी जो भी चीज़ें हैं सरकार के अंदर जो कार्य करता जो होता संग्ठन का विक्ति होता वो जनता के बीच में सीध है कि समाद का सिलसला सदेव जारी रखा जाए जो नीचे से द्रातल पर जो हमारे जिलों में जाके जो पदादीकारी काम करके आए हैं क्या-क्या उनकी उमीदें हैं क्या-क्या वो सरकार से और चीज़ें चाहते हैं वो पूरा विक्तिकत जब बातें करेंगे तो उनकी तो यह तमाम ऐसे मुद्धे हैं जिनको लेकर चर्चा हो सकती है निसी तुषे जब प्रदेशा अदेक्स जी ने के निर्देश्र में आपने देखा कि दस दिन तक महेंगाई का कोविड का कारिकाल था बड़े आयोजन हम एक साथ में नहीं कर सकते सोचिल डिस्टेंसिंग रखनी होती है इसलिए हर संक्तर ने दस दिनों में अलग लग हमने सिंबोलिक तोर पे कहीं बड़े जो प्रोग्राम है वो किये उससे पहले सोचिल प्लेटफरम पर भी किये आज किसान का इस बात को चर्चा कर रहा कि सब्सक्राइब नहीं हो पारा महेंगाई के है वह बह स्वास्ति मंत्री ने भी केंदर सरकार को लिखा कि जैसे विक्षिन मेले आज रास्तान की कैपेसिटी पंदर लाख विक्षिन लगा सकते हैं हम अपनों को कैसे बचा पाएं यह नीची तुरुप से मुद्धे हैं जो जनता के नीचे से आ रहे हैं चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आर्ची चौदरी जी प्रवक्ता प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी और जिस तरह उन्होंने बात की है कि वो तमाम उद्देश जिनको लेकर कॉंग्रेस पार्टी अगातार संगश कर रही है और सबसे बड़ी बात है और यह बात सही भी है कि करोना के काल के दोरान प्रदेश कॉंगरेस के कारेकरताओन प्रदेश कॉंगेश कमिटी ने अपनी और सी जो मदद करना था वो काम किया है उट्री वो भी चला है जिसके जलिए यूगे श्री आप एक जो होना था वो तो दो दिनों में हो चुका है जो विधायकूं के साथ में वन् टो टो वन संग्वाड हुआ जो मंथन किया गए दो दिनों में माकन के द्वारा उससे जो निकलना है उसी से निकलेगा बाकि आज जो हो रहा है पिससे मुख्याले में जो दिन भर कारिक्रम चलेंगे उससे सिर्फ एक रोड मैप तेयार किया जाएगा कि आगे पाठी किस तरीके से बढ़ती है सगर्षन को मस्बूत किस तरीके से करना है अलग-अलग मसले जो हैं जिनको लेकर कॉंग्रिस लगातार हमलावर रही है विजपी पर विपक्ष पर यहाँ पर भी वही होगा कि उन्हीं मुद्दो को लेकर किस तरीके से घेरना है इसे का पूरा प्लान तेयार होगा बाकि मंत्री बंदल विस्तार फिर बदल को लेकर कहा जा रहा था कि असर दिखाए देगा वो दो दिनों का यह असर होगा बाकि आज का उसमें कोई रोल नहीं आप यह कह रहे कि दीपा देखिए कि अभी जो पदादीकारी उनमें से कई ऐसे पदादीकारी जो औरड़ी विधायक है अपनी बात दो दिन के समवाद में अजे माकन को बता चुक है जो कुछ विधायक है जो पदादीकारी बी जिनको चाए वेध प्रकार सोलंग की हो इन लोगों ने अपनी बात अजे माकन को फीड़बैक करकम के तोरान कह दी है तो यह जो बैठक है अब जो रहे है पदादीकारी अभी भी पदादीकारीयों का पूरा कौरम पूरा नहीं है अभी भी संगठन महासची प्रदेश कॉंग्रेस को नहीं मिला है संगठन का जो महासची बहुत ही महतलपून पद होता है जो कि पूरे PCC का इंचार्ज होता ह वो नहीं मिरा है राम चिंक अस्वा और अली तूनवाग जो इंचार सेकेटरी हैं वो ही संगठन का काम ऑफिस का काम देखते हैं जो पीचीची की टीम है उसका विस्तार भी किया जाना है तो यह तमाम मुद्धे हैं प्रदेश कॉंगरेस कारेकारणी से जुड़े और सबसे क्योंकि विक्तिकत जो बात कहनी की होती है अगर लोटन करते हैं समवात तो उसमें विक्तिकत तोर पर या सत्ता संगठन चीज़ुड़े कामों को लेकर बात की जागी तो वो बात यहां पर हो सकती है ठीकए होगी जिफ़ बहुत मेंतेपूर्ण है आप रही हमारे साथ आ ये काफिले की तस्वेरे आपके सामने हैं पी सी सी पहुंश रहे हैं जो तमाम प्रदाधिकारी उन्होंने क्या प्रतिकिरिया दी आजे माकन के साथ बंटवन चर्चा को लेकर वो भी आपको सुनाते हैं संग्ठन के कैसे मजबती और प्रदान करें और कैसे सरकार के कियो कामों को राम जनता तक हम लेकर जाएं आम चोर अंतिम चोर का बैटा हुआ विक्ति सरकार की योद्नाओं को कैसे लाब ले सके और मानी मुक्वन दिल्चे अच्छा काम करें जाता है वो तो आला कमान ते करेगा किसको क्या देना है वो तो आला कमान ते करेगा नाम जो भी आए पेनल वेती हैं वो तो मानीए प्रभारी जी माकन साब और मारी अध्यक्षा सोनिया गांदी जीरी सब मिलके संग्टन के आला ने तक ते करेंगे किसको क्या देना है हमें जो जिम्मेदारी देती हैं हम उसका अच्छे से नियूरेन करते हैं तो स्वीरे लगातार हम आप तक पहुचा भी रहे होटल मैरियेट से निकले आप पहुचेंगे पिसी से मुख्याले अजे माकन इंतिजार वहाँ पर हो रहा है तमाम जो पदाथी कारी हैं वो लगातार पहुच पर इसी पर बीरोचीफ योगे शर्मा लगातार बने हुए है योगेश जी आवाज पहुच्टी आप तक चले आवाज उन तक नहीं पहुच्टी है कोशिश कर रहे हैं कि दुबारा से उन से संपर्क हो जाए और आज क्या कुछ होना है क्योंकि अभी थोड़े दर के बाद बैठक शुरू होगी उसके बाद क्या दिली जाने से पहले वो एक बार फिर से सीम अशोगेरोट से मिलते हैं ये भी एक सवाल है हाला कि लगातार दो दिनों तक संगवाद हुआ विधायकों के साथ में सुनियों रियक्शन से चलाये जाए संग्ठन को आगे कैसे बढ़ाये जाए और जो जिला देक्ष बनाने हैं उसके पर विचारी में करेंगे किसfires देखता है गए 거तास राजी की टीम बहुत जबरदसक काम करें और डोटास राजी बहुत बादस Mümmrall's स्थकाराइब हूद प्रैस्ट क्यानलिया है यह करें है प्राके खेल रहे हैं जो फ्रेंट पूट थो खेल रहे हैं में समझता हूं जहां तक इस स्य तो इस अच्यPR except कर यह नहीं हो सकता और आगे भी डोटास राजी का ऐसा कार्या काल होगा कि आप लोग सब देखोगे और जो यह भाजपा वाले आरेसस वाले जो लगा रहे हैं इस पर एलिगेशन हो बिल्कुल निरादार है यह किसान का बेटा अगर कोई पास होके आता है तो उस पर यह लिगेश क्सक्राइब साफन इसक्राइब थोING गया है चलब इसक द्रवान के मुलाकात की और इसकाड़ी में आज लीविव मागन शाब का जो दो दिनों तक विधायकों से फीडिवेक का था आज संगठन से बात करके जानने का है तो यह जो प्रभारीका स्टाइल होता है सबसे मिलने करने का इस सब काल बाड़ातीय कंग्रीज कामेटी के रायस्तान के प्रबारी इजाम हमें समालते हैं संगेटन को समालते ہیں और लगातार जो है कि राष्तान के दोरे पर रहते हैं यह अच्छी बात है यह अच्छे संकेवあぁ एक now हम लोगों का भी मनोवल बढ़ता रहता है और राज्तान के अंदर संगठन की इस तरह से और ज्यादा मजबूती से अपना काम कर सके इस बारे में भी हम लोगों को दिसा निर्देश मिलते रहते हैं निश्ची तुरूप से यह सकारात्मक प्रियास है और निश्ची तुरू मरेके अपने चूण के साथ आपने काम किया है और जो दिग्ज कंग्रेस के अध्यक्स रहे प्रभारियों का इस तरह का ठूर संगठनज से मिलना इसके रिजल्ट कैसे रहते हैं किस तरह इसको देखते हैं एक ज़ीए जादा पर्भारी आएंगे उतने जज्ची तरह हम ल ओर उन सारे कामों का प्रेनाम बहुत अच्छा होता है और इस काम को हम जिस Tरह से किया जा रहा है जिस Tरह से परबारि जन सेक्रेटरी की इंतरश ले रहे हैं हम सरकार की पुंड़ावरती करेंगे इसी काम के लिए सबिए एक जूट होंके काम को करने हैं टीम डोटा-सरा किस तरह से कोरोना काल में टीम डोटा सरा ना काम किया एक चे माने सारा में देख सकते हैं तस्वीरों के जरिए कर दा है को सफिर यह काफिलार आं और हैं यह कोशिश हो रही है कि कुछ बोले एक करा मिने कि कुछ कुछ कहते हैं कि वापस आके बात करेंगे उन्होंने कहा है गाड़ी से उत्रे और यह कहा उन्होंने कि वापस आने दीजिए पहले अभी अंदर जा रहा हूं पदाधिकारी इंतिजार कर रहे हैं उनसे मिटिंग होगी बैटक होगी उसके बाहर लोटूंगा उसी पर योगेश भी लगातार मनेव योगेश और नरेश दोनों ये वहीं पर मौझूद हैं योगेश ये आपका रुख कर रही हूं पहुंच चुके आजे माकन वहाँ पर उन्होंने कहा कि अभी मैं बात नहीं करूँगा लेकिन नरेश अन्दर जाके मिटिंग होगी उसक उस दोरान भी अभी तक उनका कोई बयान सामने नहीं आया है आज पहले PCC पदादीकारियों से चर्चा करेंगे उनका भी मन टटोलेंगे और संभावनाए कि उसके बाद जो पूरा मन्थन जो हुआ है उसके बारे में उक्चार रूप से कोई बयान है वो जे माकन के तरब यह है कि अजे माकन PCC गोविन सिंग्डोटासरा यह PCC पहुंच चुके हैं और यहां पे जो परदेश कोंग्रेस के पदादीकारी है जो पहले से मौजूद थे उनके साथ में कुछ देर में ओप्चारी कुरूप से चर्चा है वो सुरू होगी माना यह जा रहा है कि करीब गेड़ घंटे तक अजे माकन है वो कॉंग्रेस के पदादीकारी उसे मुलाकात करेंगे और उसके बाद अजे माकन गोविन सिंग्डोटासरा और तमाम पदादीकारी PCC से मुख्यमंत्री आवास पहुंचेंगे जहां पे मुख्यमंत्री असो गैलोत के द्वारा उनको ल लंच करेंगे को इस दोटासरा को कल पी सी अध्यक्स करोप में जो पदबार गरन के एक साल पूरा हुआ था और आज जो है यह एहम बैठक कैसे को और इसके बाद मुख्यमंत्री आवास पर जो लंच होगा उसमें भी चर्चा होगी इस वीड़ाय को के पहुंचने का सिल् जाएं क्या बाद है वह सब्सक्राइब बताएं कि आके बताएं ज्यादा ठीक रहेगा अपने रहें आपने रहें प्रतियासी पी सामील है इसमें कि आपकी राइश आमारी हुई थी और संग्ठन के लोग है ज्यादा अच्छा सुजा उठेगे अभी रात निर्म पहुंच नहीं पाया है था मैं चाक सुप्रेश प्रोग्रम थे कल पहुंच नहीं जाएं. मैं क्या कह रहा हूं भार भार में एक बात करेएं प्रदेश कारी हम सब एक हैं एक जुटता की से जो भी निकलेगा पहले निकल नहीं दीजिए उसके पता लगेगा कि कि आपने सुना उन्होंने का कि सभी एक टीम है टीम के साथ ही आगे बढ़ना है आजे माकन पहुचे मुख्याले अब आगे बैटको का दौर चलेगा नरेश और योगे शर्माद लगातार बने हुए है एक जोटे सब ब्रक के लिए आपर रुपता है फॉरन लॉटेंगे से पर लगातार बने हुए है